Hello everyone, मेरा नाम है हर्षित, स्वागत है आपका मेरे चैनल TecHarshit में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं यूट्यूब पर Age restriction का जो फीचर है उसका मतलब क्या होता है, ये यूट्यूब ने क्यों रख रखा है अपने प्लेटफॉर्म पर। सो, जानने के लिए इस वीडियो को आप एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। बट उससे पहले अगर पहली बार आ रहे चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। So without any further delay let's begin. So guys, age restriction का फीचर का मतलब क्या होता है, यूट्यूब इसको क्यों लाया, इसका क्या यूज है, वो आपको सब समझ में आ जाएगा। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जो यूट्यूब एप्लीकेशन है ये एक छोटा मोटा एप्लीकेशन नहीं है, ये एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है जहां पर हर तरीके का कंटेंट अपलोड होता है। लाइक एजुकेशन ले लो, इंटरटेनमेंट ले लो, कॉमेडी ले लो, हर तरीके का कंटेंट अपलोड होता है। छोटे बच्चे के लिए भी अपलोड होता है, बूढ़ों के लिए भी अपलोड होता है, एंड हर एक एज ग्रुप के लिए यहाँ पर कंटेंट अपलोड होता है। अब आप अगर थोड़े बड़े हैं, समझदार हैं, तो आपको भी पता होगा कि कुछ कंटेंट ऐसा होता है जो सिर्फ और सिर्फ अठारह प्लस लोगों के लिए होता है, जिनकी एज अठारह से ज़्यादा है सिर्फ उनके लिए कंटेंट होता है। अगर उस कंटेंट को छोटे बच्चे देखते हैं तो उनके पेरेंट्स को अच्छा नहीं लगेगा, या हो सकता है बच्चे पर कुछ गलत अफेक्ट पड़ जाए। ठीक है, तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि ये यूट्यूब की एक जिम्मेदारी है कि बड़ों को बड़ा वाला कंटेंट दिखाएं, छोटे बच्चों को छोटों वाला दिखाएं, बड़ा वाला नहीं पहुंचना चाहिए उनके पास, वरना वो बिगड़ सकते हैं। तो ये यूट्यूब की जिम्मेदारी होती है, तभी यूट्यूब Age restriction वाला फीचर लाया। कुछ वीडियोज ऐसी होती हैं जो सिर्फ अठारह प्लस वाले लोगों के लिए होती हैं, तो जब भी क्रिएटर ऐसी कोई वीडियो अपलोड करता है जो सिर्फ अठारह प्लस वालों के लिए होती हैं, छोटे बच्चों तक बिल्कुल नहीं पहुंचनी चाहिए वो, वरना उन पर कुछ गलत अफेक्ट पड़ेगा। तो ऐसे में क्रिएटर को एज रेस्ट्रिक्टेड वो वीडियो करनी पड़ती है। अगर उसने एज रेस्ट्रिक्टेड वीडियो कर दी तो जो भी छोटे बच्चे यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं उनके ब्राउज फीचर, सजेशन में, सर्च में कहीं भी ऐसी वीडियो नहीं आएंगी जो अठारह प्लस वालों के लिए होंगी। ठीक है, तभी यूट्यूब Age restriction फीचर लाया। अगर Age restriction फीचर यूट्यूब पर नहीं होता तो क्या होता कि छोटे छोटे बच्चे भी ऐसा कंटेंट देख लेते जो अठारह प्लस वालों के लिए होता, तो उनके पेरेंट्स को भी अच्छा नहीं लगता, वो यूट्यूब के बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं, मतलब बहुत कुछ हो सकता था, साथ में बच्चे भी बहुत ज़्यादा बिगड़ते। इसीलिए Age restriction का फीचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है यूट्यूब पर। अगर अगर आप क्रिएटर हैं, कभी भी ऐसी वीडियो बनाते हैं जो अठारह प्लस वालों के लिए है सिर्फ और सिर्फ, तो आपको उस वीडियो को एज रेस्ट्रिक्टेड करना पड़ेगा। अगर आप एज रेस्ट्रिक्टेड नहीं करेंगे और यूट्यूब को पता चला कि ये वीडियो एज रेस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए थी अठारह प्लस वालों के लिए, बट फिर भी क्रिएटर ने एज रेस्ट्रिक्टेड नहीं की इसको, तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिल सकती है, साथ में आपका चैनल भी टर्मिनेट हो सकता है।
ठीक है। तो अगर कभी भी ऐसा कंटेंट बनाए आप जो एटीन प्लस वालों के लिए है तो उसको एज रेस्ट्रिक्टेड जरूर से करें। अगर एज रेस्ट्रिक्टेड कैसे करते हैं वीडियो आपको नहीं आता है करना तो लिंक आई बटन में जाके आप वीडियो को वॉच कर सकते हैं। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आपको पता चला होगा यूट्यूब पर Age restriction जो फीचर है उसका क्या यूज होता है एंड ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साथ में यूट्यूब इसको क्यों अपने प्लेटफॉर्म पर यूज करता है। सो गाइस, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, साथ ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें क्योंकि हम आपके लिए और भी ऐसे ही वीडियोस लेके आते रहते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।